मुझे अपने लुक को लेकर ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, कभी इस पर ध्यान नहीं दिया, कभी किसी ने मुझे टोका भी नहीं, लेकिन रिजल्ट वाले दिन मैंने ट्रोल करने वाले लोगों के कमेंट पढ़े, वीडियो देखे तो लगा इससे अच्छा तो मैं टॉप ही नहीं करती। न मैं टॉप करती, न मेरे फोटो सबके सामने आते और न ये लोग मेरे बारे में ये सब बोलते। उत्तर प्रदेश दसवीं की परीक्षा में 600 में पाँच सौ इक्यानवे अंक ला करके पूरे राज्य में टॉप करने वाली प्राची निगम ने जब मीडिया से बात करते हुए ये कहा तो मेरा कलेजा कांप गया। यकीन मानिए, उस बच्ची ने जितना मेहनत किया है, जितना अंक लाया है, उस अंक पे चर्चा होनी थी, लेकिन जब उत्तर प्रदेश दसवीं परीक्षा का रिजल्ट आया तब सोशल मीडिया पे उसके अंकों को लेकर के चर्चा नहीं हुई, उसके लड़की होने को लेकर के चर्चा नहीं हुई। चर्चा किस बात पे शुरू हुई? तो चर्चा शुरू हुई उसके चेहरे पर मूछे, मूछों की। लगातार सोशल मीडिया पर उसको ट्रोल किया जाने लगा, उसके लिए तमाम तरह के पोस्ट किए जाने लगे, उसके, उस पोस्ट के नीचे कमेंट आने लगे और इस बात में खींचातानी शुरू हो गई कि आखिर इस लड़की के चेहरे पर मूछ क्यों है। किसी ने ये सोचने का प्रयास नहीं किया, किसी ने ये नहीं सोचा कि आखिर 600 में से पाँच सौ इक्यानवे अंक ला करके ये बच्ची टॉप की है तो इसने कितना मेहनत किया होगा, कितना प्रयास किया होगा और लगातार इन ट्रोल्स को झेल रही है तो आखिर उसमें कितनी हिम्मत रही होगी। यकीन मानिए, जब सोशल मीडिया पर उत्तर प्रदेश की दसवीं की परीक्षा को टॉप करने के बाद प्राची निगम वायरल हुई तो लगातार इस तरीके के पोस्ट आने लगे, लगातार उनको ट्रोल किया जाने लगा। हालांकि सोशल मीडिया दो धड़ों में बटा था, एक दल वो भी था जो प्राची निगम के सपोर्ट में उतर रहा था, समर्थन में था। विश्वनाथन आनंदन, आनंद ने भी प्राची निगम का सपोर्ट किया। दूसरी तरफ देहरादून के एक डॉक्टर हैं जिन्होंने प्राची निगम से संपर्क साधा और उनके इलाज करने की बात की। उन्होंने कहा कि हम इस, इस बच्ची का इलाज करेंगे। और दूसरी तरफ एक वो दल था जो लगातार प्राची निगम को उनके फेस पे, उनके चेहरे पे मूछ होने के कारण ट्रोल कर रहा था। अब सोचने वाली बात यह है कि आखिर हम 2024 के उस समय में जी रहे हैं जब हम भारत को विश्वगुरु बनाना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ जब एक लड़की अपने मेहनत के बल पर दसवीं की परीक्षा में पूरे राज्य में अव्वल आती है, टॉप करती है, पाँच सौ इक्यानवे अंक लाती है 600 में से, तब हम उस अंक की चर्चा नहीं करते हैं, हम चर्चा करते हैं उस लड़की के मूछों पर। सोचिए उस लड़की में कितनी हिम्मत होगी कि इन सब ट्रोल्स को झेलने के बाद भी उसने ये कहा कि मुझे लगता है कि जो लोग मुझे ट्रोल कर रहे हैं शायद उन्होंने इससे पहले ऐसी कोई लड़की नहीं देखी होगी जिसके चेहरे पर मूछें होंगी, चाहे चेहरे पे बाल होगा।
आप सोचिए कि उस लड़की में कितनी हिम्मत होगी जिसने इन ट्रोल्स का जवाब इतने सभ्य तरीके से दिया और ये कहा कि जिन लोगों ने मेरा हौसला बढ़ाया, जिन लोगों ने मेरा समर्थन किया, उन लोगों का भी धन्यवाद, और जो लोग लगातार मुझे ट्रोल कर रहे हैं उन लोगों का भी धन्यवाद। सोचने वाली बात यह होगी कि हम लोगों ने पांच सौ इक्यानवे अंक लाने पे चर्चा क्यों नहीं किया? आखिर मीडिया में खबर इस चीज की क्यों नहीं बनी कि उस लड़की ने पांच सौ इक्यानवे अंक लाया, अट्ठानवे परसेंट से ज्यादा अंक प्राप्त किया, और खबर ये क्यों बनी कि उसके चेहरे पर मूछें हैं? बाकी इस चीज को लेकर के आप क्या सोचते हैं, प्राची निगम के बारे में आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। धन्यवाद।